मनीषा है ना, मनीषा का डिप्रेशन हुआ है नेहा की वजह से। देखो मुझे तो शर्म आ रहा था भाई, उससे सब बोलेंगे पक्का चक्कर ही है। मैं तो ना थोड़ा ऊंची आवाज में बात कर दे तो बहुत मानती हूँ, बंदा थोड़ा कंट्रोवर्सी करती कोई भी बात करने में, जब हर चीज यूट्यूब पे फैल रहा है, अगर किया कि मैंने गलत बिहेव किया था। यहाँ पे मैं बात करने वाली हूँ सचिन, सरिता और अमित मिश्रा, यहाँ तक किट्टो रानी भी आ जाती हैं। मैं सबके बारे में बात करने वाली हूँ, नेहा के बारे में बात, तो आप लोग वीडियो बने रहिएगा और पूरा वीडियो बिना पूरा वीडियो देखे कोई भी राय लेके कमेंट मत करिएगा। अगर इसके पहले आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करिएगा, शेयर करें, बेल आइकन प्रेस जरूर करें। तो चलिए आज का रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सचिन ने एक वीडियो डालते हैं सचिन, जिसमें अमित मिश्रा को बोलते हैं एक बंदे को मैंने फेसबुक का पूरा नॉलेज दिया, यहाँ तक कि उस बंदे को मैंने सरिता जी से मिलाया, लेकिन उस बंदे ने मुझे भी अनफॉलो कर दिया। तो पहली बात ये कि उसके बाद आता है अमित मिश्रा का एक वीडियो, जिसमें अमित मिश्रा ना सही देख रहे हैं ना गलत देख रहे हैं। उनका एक धड़ल्ले से वीडियो आता है और साफ बोल रहे हैं कि देखो वो मुझे मिलवाए तो इसका मतलब वो भगवान नहीं है कि भाई मुझे मिलवा दिए कि मैं भगवान उनके लिए या उनको मैं भगवान मानूं। हर बंदा दूसरे की वजह से ही मिलता है। और उनका ये कहना था कि देखो मेरा उनसे ज़्यादा बॉन्डिंग है, चाहे कुछ भी समझ लो, मैं उनका भरपूर साथ दूंगा, खुलेआम साथ दूंगा। एक चीज़ बहुत गंदा लगा, वो जैसे सचिन को रोस्ट कर रहे थे एकदम पूरा वीडियो तैयार करके कि मुझे ऐसे करना, जो उनके पीछे बंदा था ना वो सचिन का टिट्टो कॉपी कर रहा था, बाल करना है, अपने फेस को पोंछना, वो सचिन की तरह बिहेव करवा रहे थे उस इंसान से। वहीं पर उनका कहना था कि सरिता भाभी बिल्कुल सही है, वो सही रहे या गलत रहे, मेरा उनका बॉन्डिंग है, मैं उनका साथ नहीं छोड़ूंगा। मान लो शायद अमित मिश्रा का ये कहना था कि मैंने सचिन से बोला था कि आप गलत हो, आप इस बात को मान लो, मगर वो बंदा अपनी गलती मानने को तैयार नहीं हो, जिसकी वजह से मैंने उसको अनफॉलो कर दिया। भाई जब तुम अपना गलती नहीं मानोगे तो मैं तुमको अनफॉलो कर दूँ। लेकिन ये एक चीज़ मुझे सच में पसंद नहीं आई, जिस बंदे ने आपको फेसबुक का नॉलेज दिया, या जैसे मैं ही समझ लो, मैं किसी को कुछ सिखाती हूँ, बहुत कुछ सिखाती हूँ, मेरे वजह से ही बंदा दूसरे से मिलता है, तो पहला इम्पोर्टेंस तो मुझे मिलना चाहिए ना कि उस बंदे को जिससे आप बाद मिले हो। देखो सिंपल सी बात है, मैं किसी का फेवर नहीं ले रही हूँ, ना मुझे कोई पैसा दे रहा है, ना मेरे वीडियो पे इतना व्यूज़ आता है कि मुझे उससे पैसा मिलता है। मैं अपना एक पहचान बनाती हूँ वीडियो के माध्यम से। वहीं पे बात किया जाए तो वही हाल अमित मिश्रा का होगा। अमित मिश्रा का कहना है मैं सरिता भाभी की तरफ से रहा रहूँगा, और अमित मिश्रा के चैनल पे जाके मैं देखूँ, मुझे तो शर्म आ रहा था भाई, उससे अच्छा तो मेरा ही चैनल है, कम से कम भले इतने कम सब्सक्राइबर व्यूज़ अच्छा खासा आ जाता है देखने में, कम से कम उनका तो मिलियन में व्यूज़, मतलब चैनल का जो है सब्सक्राइबर मिलियन में है, व्यूज़ दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, इससे अच्छा तो मेरे पे भी भाई आ जाता है। वो भी कंट्रोवर्सी, इतना उनका पहचान है नाम। वही पर उनका कहना था कि जब सरिता भाभी हम लोग घर गए थे तो सरिता भाभी ने बहुत इज्जत किया, स्पेशल ट्रीट का। देखो स्पेशल ट्रीट नहीं होता, अगर हम किसी घर जाते ना थोड़ा ऊंची आवाज़ में बात कर दे तो बहुत बुरा फील आता है। इस बात को आप लोग मानो या मत मानो, जैसे हम किसी घर गए कोई अपमान कर देता है ना, वो बात बहुत चुभती है। वहीं पे सचिन को वो जिस तरीके से बता रहे थे सचिन कि मुझे भगाई गई थी, भगाई थी कि अरे जाओ जाओ जाओ, ऐसा तो है नहीं कि कोई भी आज के ज़माने में पर्दे में रहता है कि कोई भी बात करने में, जब हर चीज़ यूट्यूब पे फैल रहा है, अगर मान लो कोई उन लोग का पर्सनल भी बात था उसको प्यार से बोल सकती थी ढंग से कि हाँ, कहीं ना कहीं शायद से उनको पहले से ही सचिन पे गुस्सा रहा होगा, ऐसा कुछ रहा होगा, इसके वजह से सचिन पे गुस्सा उतार दी। नहीं तो मान लो सचिन उनको फिर भी छोटा होके सॉरी बोला, जो स्क्रीनशॉट दिखाई थी सचिन सॉरी बोला उसमें, और मतलब गलती भी मान ली, चलो भाई दीदी मैं रिएक्ट कर दिया, ओवर रिएक्ट कर दिया। लेकिन उसके बाद भी शायद वो लोग आपस में बात नहीं किए। सरिता का कहना है कि मैंने बोला था जाओ जाओ यहाँ से, उसके बाद भी सरिता ने खुद एक्सेप्ट किया कि मैंने गलत बिहेव किया था, उनको उस चीज़ का एहसास है। लेकिन उसके बाद भी उन लोग में बातचीत बंद हो गया। उसी बातचीत के बंद, अगर सरिता जी मान लो इस चीज़ से मुझे प्रॉब्लम हो रही है उन लोग के बीच कि अगर सरिता जी जब सही है तो मतलब हर क्रिएटर को क्यों दबाव बना रही थी कि सचिन को अनफॉलो कर दो। कहीं ना कहीं मन में ऐसी चीज़ें तो आ ही गई होगी ना कि सचिन को अनफॉलो कर दो, अगर सचिन के प्रति जलन नहीं है। देखो सचिन का मैं कभी फेवर नहीं लेती थी, लेकिन सचिन जहाँ मुझे सही लगेंगे तो मैं फेवर लूँगी। सचिन मुझे बहुत बार सही लगता है, मानती हूँ बंदा थोड़ा कंट्रोवर्सी करता है लेकिन बंदा बुरा नहीं है। वहीं पे बात किया जाए नेहा का, तो नेहा का बिल्कुल एक नंबर डिसीजन है। नेहा ने बिल्कुल सही किया भाई, दोनों बराबर है, दोनों सेम है, क्यों किसी को अनफॉलो करना चाहिए, है कि नहीं। नेहा मतलब बोलती परफेक्ट। और नेहा का और सचिन का जो नाम लिया जाता है ना, जोड़ा जाता है ना, बहुत कतई पाप है। देखो अगर मैं ही अपने भाई के साथ कहीं जाऊंगी, ज़्यादा हंस बोल दूंगी ना, मेरा सगा भाई, मेरा ब्लड रिलेशन, तो सब बोलेंगे पक्का चक्कर ही है। मैं अपनी बताती, मैं शॉप पे जाती थी कपड़े की दुकान पे, मैं अपने भाई के साथ बहुत हंसी मजाक करती थी, तो मुझसे पूछा है आपके क्या लगते हैं, मैं बोली क्यों क्या लगते हैं, बोले बताइए बताइए, मैं बोली भाई बहन है। तो आजकल सगे भाई बहन पे भी डाउट कर लेते तो, तो सचिन और नेहा है, तो बहुत लोग का ये भी कहना नेहा सच जो मनीषा है ना, मनीषा का डिप्रेशन हुआ है नेहा की वजह से। ऐसा कुछ नहीं है बाबा, अगर हर बीबी ना अपने पति की हर बात जानती है, अगर कुछ ऐसा भी रहता ना तो इतना मनीषा नहीं आने जाने देती। ये सिंपल सी बात है। और किसी को ऐसा इल्ज़ाम लगाना, ये सब गलत बात बोलना ना बहुत बड़ा पाप है, वो भी नेहा के लिए। नेहा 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 है। तो ये था, मैं इसमें अमित मिश्रा को बहुत गलत बोलना चाहूँगी कि देखो लगाव भले हो, जैसे मेरे घर में ही कोई गलत कर रहा है, लगाव वो तो घर का रहता है ना। अभी लगाव का मतलब थोड़ी ना कि तुम गलत करोगे फिर भी साथ दो। देखो जहाँ सही रहे सही रहो, गलत रहे गलत रहो। और जहाँ तक बात हुई सचिन को वो साथ गलत बिहेव देखो की थी तो किसी को भी बुरा लगेगा।
और मेरी तो यही राय है कि इसमें नेहा को तो फालतू में सब घसीट रहे हैं कि नेहा को पायल दी। क्या नेहा उनको बोली थी मुझे पायल दो कि मेरे माथे को मतलब पैर को अपने सर पे लगाओ, कोई नहीं बोला था ना। तो उस चीज़ पे किसी को थोपा नहीं जा सकता कि मैंने तुम्हारे लिए किया था तो तुम उसको अनफॉलो कर दो, ऐसा कुछ नहीं रहता। नेहा बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सही है हंड्रेड परसेंट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करेगा, शेयर करें। बाय बाय दोस्तों, रखिए अपना ख्याल।